Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं पकौड़ा कढ़ी। जी हाँ, ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रहे हैं, जिसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और सॉफ्ट सॉफ्ट पकौड़े किस तरह से बनाते हैं वो भी जान लेते हैं। तो देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बेसन लिया है, बेसन मैंने छान लिया है। एक कप बेसन है, डालते हैं इसमें वन फोर्थ टीस्पून नमक और थोड़ी सी अजवाइन भी ऐड कर देते हैं। और अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बनाते हैं इसका बैटर। एक साथ ज़्यादा पानी बिल्कुल मत ऐड कीजिए, नहीं तो बैटर हमारा हो जाएगा पतला, क्योंकि बनाने हमें पकौड़े तो उसका बैटर थोड़ा थिक ही होता है। तो मिक्स करते हैं। हाँ, इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी मिक्स करते हैं, जिससे आ जाएगा बढ़िया सा कलर। और पानी फिर ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा और करते हैं इसे मिक्स, क्योंकि हमें इसे कम से कम 10 से 15 मिनट रेस्ट के लिए रखना है, जिससे बेसन अच्छी तरह से फूल जाएगा। तो अभी मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है बैटर, तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड कर देती हूँ। लीजिए, पानी ऐड कर दिया, मिक्स करेंगे एक बार फिर। तो मिक्स भी हो गया है और रख देते हैं इसे हम रेस्ट के लिए कम से कम 15 से 20 मिनट। तो 15 मिनट पूरे हो चुके हैं, बेसन अच्छी तरह से फूल चुका है। बस अब हमें इसे बीट करना है कम से कम एक से दो मिनट, जिससे ये फ्लफ़ी हो जाए हमारा बैटर और इसी से हमारे पकौड़े बनेंगे बिल्कुल सॉफ्ट। तो लीजिए, बैटर भी हमारा काफ़ी फ्लफ़ी हो गया, आप देख ही रहे हैं, कलर भी चेंज हो गया है। तो ऑयल मैंने रख दिया है गैस के ऊपर गर्म होने के लिए। तो जैसे ही गर्म होता है हम डालते हैं पकौड़े इसमें फ्राई करने के लिए। तो मैं स्पून की हेल्प से ही ऐड करूँगी इसमें। ये देखिए, तो मैंने इसमें कोई प्याज वगैरह कुछ नहीं ऐड किया, बिल्कुल सिंपल से पकौड़े हम बना रहे हैं, जो खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी बनते हैं। तो ये देखिए, ऊपर आ गया है तैरते हुए, फ्लफ़ी हमने बैटर को बना लिया था, जिससे हमारे पकौड़े बनेंगे सॉफ्ट सॉफ्ट। तो मैं इसमें डालती जाऊंगी बैटर और पकौड़े करते हैं फ्राई। तो फ्लेम इसकी मैंने मीडियम कर दी है, मीडियम फ्लेम पर ही आराम से हम इसे फ्राई करेंगे पकौड़ों को।
ये लीजिए, आप हाथों की हेल्प से भी आराम से पकौड़े डाल सकते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल कर ऊपर आ गए हैं। तो टर्न कर देते हैं इसे। और इसी तरह से मैं बाकी के सारे पकौड़े भी बनाकर तैयार करूँगी। तीन से चार मिनट लगेंगे, पकौड़े हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे। तो सारे पकौड़े हमने फ्राई कर लिए हैं। तो इन्हें भी अच्छी तरह से कर लेते हैं फ्राई। तो ये देखिए कलर हो गया चेंज, यानी पकौड़े हमारे सारे फ्राई हैं। तो अब हम तैयारी करेंगे हमारी कढ़ी की। तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ पहले। तो लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त पकौड़े बनकर तैयार हैं। तो अब हम कढ़ी की तैयारी करते हैं। तो मैंने ले लिया है मिक्सी जार। तो मिक्सी जार में हम मिक्स करेंगे हमारे कढ़ी के लिए बैटर को। तो एक कप मैं ले रही हूँ या एक कटोरी मैं ले रही हूँ बेसन, जिसे मैंने अच्छी तरह से छान लिया है पहले से ही। तो अगर तो आपकी दही है खट्टी तो दो कप आप डालिएगा, अगर थोड़ी ठीक ठीक है तो तीन कप। तो मैं तीन कप इसमें ऐड कर रही हूँ दही के, यानी एक कटोरी मैं ले रही हूँ बेसन और तीन कटोरी ले रही हूँ दही। तो ये मैंने तीसरी भी डाल दी इसमें और इसे अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स करते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए बैटर हमारा मिक्स हो चुका है बेसन और दही का। तो इसमें मैं आठ गुना पानी ऐड करूँगी, यानी कि आठ कटोरी पानी मैंने डाल लिया उसमें। तो अब हम लगाते हैं इसको तड़का। तो एक बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया इसमें, यानी कि कड़छी डाल दी है ऑयल की। ऑयल हल्का सा गर्म होने देते हैं। डाल दिया मैंने आधा चम्मच जीरा, साबुत जीरा। थोड़ा सा डालते हैं हम इसमें मेथी दाना और हींग, चुटकी भर हींग। तो अब साथ में ही मैं डाल दूंगी इसमें हमारा कटा हुआ प्याज। साथ में डाल देते हैं कटी हुई हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो पकौड़े हमने फ्राई करके साइड पर रख लिए हैं। तो अब हम कढ़ी की तैयारी में हैं। तो इसे हल्का सा हमें फ्राई करना है, ज़्यादा हमें इसे मतलब कलर नहीं चेंज करना है इसका, सिर्फ इसका गुलाबी कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे प्याज को। तो मैंने करी पत्ता भी इसमें डाल दिया है, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है करी पत्ता से।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलर इसका गुलाबी हो चुका है प्याज का। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप लहसुन अदरक कट करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं पेस्ट इस्तेमाल कर रही हूँ। मिक्स कर देते हैं एक बार अच्छी तरह से। अगर आप मिक्सी जार में दही और बेसन का बैटर नहीं मिक्स करना चाहते, हाथों से करना चाहते हैं, तो उसे अच्छी तरह से बीट कीजिए ताकि दही और बेसन बिल्कुल एक सार हो जाए। तो अब मैं डाल देती हूँ इसमें बैटर। बिल्कुल स्मूथ बैटर बनकर तैयार हुआ है हमारा। तो जो जार में लगा है वो भी निकाल लेते हैं और फटाफट इसे चलाते रहेंगे। फ्लेम मैंने बिल्कुल हाई कर दी है इसकी। तो अभी मैंने मसाले इसमें बिल्कुल ऐड नहीं किए। तो जो थोड़ा सा बेसन लगा था जार में वो भी मैंने पानी डालकर निकाल लिया है। और फटाफट इसे चलाएंगे, नहीं तो दही फट फटने का डर रहता है। और अब हम डालते हैं इसमें कुछ मसाले, जिसमें मैं ले रही हूँ आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी इसमें ऐड की है। और एक चम्मच के करीब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा धनिया पाउडर, क्योंकि उसका फ्लेवर कढ़ी में बहुत अच्छा लगता है। तो डाल देते हैं वो भी। ये लीजिए, अब इसे चलाते रहेंगे जब तक इसमें बढ़िया सा बॉयल आना ना स्टार्ट हो जाए। तो हल्दी पाउडर आप ज़्यादा मत डालिएगा, आधा चम्मच काफ़ी है कलर के लिए। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है इसमें और बॉयल भी अच्छा आना स्टार्ट हो चुका है। अब ये पकाना है इसे हमें। तो नमक अभी तक मैंने इसमें नहीं ऐड किया, नमक भी इसमें ऐड करेंगे पर बाद में। तो ये देखिए इसे कम से कम मुझे 15 से 20 मिनट हो गए हैं पकाते हुए और बहुत अच्छी तरह से हमारी कढ़ी पक भी चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे फ्राई किए हुए पकौड़े। तो डाल देते हैं। ये लीजिए, पकौड़े हमने डाल दिए इसमें। और अब इन्हें हमें फिर 10 मिनट तक कम से कम कढ़ी को पकाना है मीडियम फ्लेम पर। पर उससे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
तो नमक ऐड हो गया। अब इसे मैं कवर कर दूंगी और इसे पकने दूंगी 10 मिनट। तो हमारी कढ़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। आपको इधर इसमें ना थोड़ा कलर लाइट दिखाई दे रहा है, पर ये लाइट नहीं है। कलर बहुत बढ़िया आया है हमारी कढ़ी का। ये देखिए कढ़ी हमारी बहुत अच्छी तरह से पक चुकी है, 15 से 20 मिनट और हो चुके हैं। ये देखिए, तो अब हम लगाएंगे इसे एक और तड़का। तो फिर कलर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका कलर कौन सा आया है। तो एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है और जीरा, ये है हींग, साथ में ही डालते हैं इसमें लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च, और इसे थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। अब इसमें डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च और फटाफट से लगाते हैं कढ़ी को तड़का। ये लीजिए, तो अब ये हमारी कढ़ी बहुत ही ज़बरदस्त बन चुकी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और हाँ, कलर देखिए इसका, ये कलर है हमारी कढ़ी का, जिसे देखते ही फटाफट से खाने का मन करे। आप इसे चावल के साथ या चपाती के साथ इंजॉय कीजिए, मज़ा ही आने वाला है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अच्छी लगी है ना? तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।